बॉलिवुड में 1980 का दशक अभिनेता जितेंद्र और एक्ट्रे स्रीदेवी के नाम रहा। इन दोनों ने इस दोर में एक नहीं बलकी 18 फिल्मों में साथ काम किया। दर्शकों ने पहली बार जितेंद्र और स्रीदेवी को परदे पर फिल्म हिम्मत वाला में साथ देखा। और इस फिल्म को डारेक्टर के रागवन राओ ने बना है था जो एक सुपर हिट फिल्म साबित हुई। और फिल्म का गेट नैनो में सपना आज भी लोगों की जुबाँ पर है। हिम्मत वाला के हिट होने के बाद इन दोनों सितारों ने उसी साल तीन और फिल्मों में साथ काम किये। जिनमें जानी दुश्मन, जस्टिस चौधरी और मवाली सरी की फिल्में शामिल हैं। वही एक के बाद एक फिल्मों में साथ काम करने की वज़े से जितेंद्र और स्री देवी के बीच अफेर की खबरें खूब सुर्खियों में बनी रही। लेकिन इन दोनों ने इन खबरों को तवज्जों नहीं दिया और साथ काम करते रहे। बॉलीवूड में बहुत कम ही कलाखार हैं जिनोंने 18 फिल्मों में साथ काम किया हो। उनमें हमारे डांसिंग स्टार जितेंद्र और रूप की रानी स्री देवी का नाम शुमार है। स्पेसल रिपोर्ट टीम इंडियन फिल्म हिस्ट्री